रामा ने जो स्थान विजय नेदर में प्राप्त किया वो सराहनिय है रामा केवल इस युग में ही नहीं अपितु हर एक युग में बुद्धी और कोशल के लिए जाने जाएंगे रामा ने अपना नाम इतिहास के स्वणिम अक्षुरम में लिख दिया था उन्होंने अपनी चतुराई और बुद्धी कोशल से आने वाली हरे एक संकट को टाल दिया युगो युगो तक यदि किसी राजा और उसके सलाहकार की मित्रता की चर्चा होगी तो महराज कृष्ण देव राय और पंडित रामकृष्णा की ही होगी अब तक आपने देखा कि रामा विजयनेगर को त्याकर अपने परिवार सहित अपने गाउं तेनाली वापस लोट जाता है और कारण यह बताता है कि उसे अपने तेनाली गाउं के विकास के लिए वहाँ पर अपना योगदान देना ही होगा परंतु जैसा कि आप सब जानते हैं तेनाली रामा के जाने की पश्चात विजयनेगर एकदम सुना सुना हो जाता है इसके बाद प्रजाजन, राजा कृष्णदेव राया और महल के सभी दरबारी में सला मश्वरा हो करके ये परिणाम आता है कि राजा कृष्णदेव राया तेनाली गाओं के विकास की जिम्मदारी स्वेम अपने हाथों में लेंगे और रामा को वापस विजयनेगर में बुलवाएंगे और ठीक ऐसा ही होता है रामा का पुने विजयनेगर में बड़े ही धूमधाम से स्वागत होता है और पूरे राजे में खुषी और उलास का वातावरन छा जाता है अब आगे विजयनेगर सामराज जिगी राजा कृष्ण देव राय के दर्बार में कलाकारों का बड़ा सम्मान था उनके दर्बार में संगीत कारों, गीत कारों, कवियों और नर्तकों की ताता लगी रहती थी वे सभी दर्बार में अपनी अपनी कला का प्रदर्शन करते थे और इसके बदले उन्हें पुरुसकार भी दिया जाता था और राजा कृष्ण देव राय किसी भी कलाकार को कोई भी पुरुसकार या फिर धनराशी देने से पहले तेनाली राम यानि की आपकी पंडित रामकृष्ण से सला मश्वरा जरूर करते थे क्योंकि उन्हें पता था कि तेनाली राम अत्यंत बुद्धिमान व्यक्ति तो है ही साथ ही साथ उन्हें कलाकी भी अच्छी पहचान है तेनाली रामा को मिलने वाले इस सम्मान से बाकी दर्बारियों को जलन भी बहुत ज़्यदा होती थी दर्बारी चाहते थे कि राजा तेनाली रामा पर विश्वास करना बंद कर दे जलने वालों की सूची में जो नाम सबसे अवल था वो था विजय नगर समराज्य के राजपुरोहित धूर्थ, पापी और मकार अपने इस स्वार्थ की पूर्थी करने वाला राजपुरोहित तथा चार्य अब हुआ कुछ ऐसा, एक बार तेनाली रामा दर्बार में नहीं आ सके उनकी इस गहर मुझूद्गी का फाइदा उठाते हुए दर्बारियों ने राजा के कान भरने शुरू कर दिये उन्होंने राजा से कहा, महराज तेनाली रामा बहुत बैमान आदमी है वो जिस भी कलाकार को पुरुसकार दिलाना होता है, वो उससे पहले रिश्वत ले ले लेता है इसलिए आप उससे इस विशे में सला लेना बंद कर दीजिए ऐसे ही चार-पांच दिन तक तेनाली रामा दर्बार में नहीं आए तो भई दर्बारियों ने फिर वही बात राजा से कही सभी दर्बारियों के बार-बार कहने पर राजा को भी तेनाली रामा पर शक होने लगा हाला कि कृष्ण देव राय और तेनाली रामा की मित्रता के चर्चे उनके भरोसे इनके बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे लेकिन भई दर्बारियों के इतना कहने पर इतने दिन तक उनकी चुगली पीटने पर राजा को भी थोड़ा संदे हुआ और जब कुछ दिनों बाद तेनाली रामा दर्बार में उपस्तित हुए तो उन्होंने महराज के चेहरे को कुछ उखड़ा उखड़ा सा पाया तेनाली रामा ने देखा कि अब महराज ने उनकी सला यानि कि जब भी वो किसी को पुरुसकार देते हैं तो तेनाली रामा की पहले सला लेते थी लेकिन अब उन्होंने उनसे सला लेना बंदसा कर दिया है पर ये सब देखकर तेनाली रामा काफी ज़्यादा उदास हुए फिर जब एक दिन राजा के धरबार में गायन पृतियोगिता का आयोजन किया गया था तो गायन पृतियोगिता के खत्म होने के बाद तेनाली रामा बोले कि एक गायक को छोड़कर सब को इनाम मिलना चाहिए लेकिन राजा ने इसके बिलकुल विपरीत कारे किया उनके विपरीत वेवार को देखकर तेनाली रामा काफी ज़दा उदास हुए उन्होंने उस गायक को इनाम देखकर बाकी सब को खाली हाथ लोटा दिया अब भई तेनाली रामा के लिए तो ये काफी ज़दा अपमान जनक बात थी पहले राजा के साथ उनके कितने मधुर संबंध हुआ करते थे उनकी बात और उनकी विचारों का संबान पूरे दर्बार में किया जाता था और रामा का ये अपमान देखकर सभी दर्बारी बहुत ही ज़्यादा खुश हुए अब भई कुछ दिनों बात दर्बार में एक बहुत ही सुरिला गायक अपनी कला का प्रदर्शन करने के लिए आया राजा की आग्या पाकर उसने गाना शुरू किया उसकी आवाज और सुर्ताल बहुत मधूर थे उस दिन उसने राजा के दर्बार में भई एक से बढ़कर एक गीत सुनाया और पूरी राज सभा को भाव विभोर करकर रख दिया जब उसका गायन समाप्त हुआ तब तेनाली रामा उस गायक से बोले तुम्हारी आवाज बहुत ही मीठी है और मैंने ऐसी गीत अपने जीवन में कभी नहीं सुने इस पृतिभा के लिए तुम्हें 15,000 सुन मुद्राई जरूर मिलने चाहिए तेनाली रामा की ये बाते सुनकर महराज बोले कि तुम्हारी कलाव वाकई में लाजवाब है लेकिन हम क्या कर सकते हैं हमारे राजकोश में किसी भी गायक के लिए इतना धन नहीं है इसलिए अब तुम यहां से प्रस्थान कर सकते हो यहां से जा सकते हो राजा की ये सब बात सुनकर गायक बड़ा निराश हुआ और अपने वाद यंत्र समेट कर जाने लगा तेनाली रामा को उस पृती भावान गायक की दशा पर बहुत ही ज्यादा तरस आया उन्होंने भावुक होकर उन्हें वापस बुलाया और रोका और उन्हें भरे दर्बार में एक पोटली दी ये सब देखकर सभी दर्बारी इसका विरोध करने लगे और इसके बाग तो सभी दर्बारी एक ही स्वर में एक साथ बोले कि भई जब राजा नहीं कुछ नहीं दिया तो तेनाली राम कोन होता है जो खेरियत बाट रहा है राजा को भी तेनाली रामा की ये हरकत बिल्कुल पसंद नहीं आई और उनको भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आया उन्होंने एपने सेवकों को आदेश दिया कि गायक सेवक पोटली छींग कर मेरे पास लाओ सेवक पोटली लेकर राजा के पास आए भाई अब राजा ने पोटली खोली तो पाया कि पोटली के अंदर एक मिट्टी का बरतन था और उस मिट्टी के बरतन को देखकर राजा तेनाली रामा से सवाल करने लगे कि भई तुमने गायक को मिट्टी का बरतनी क्यों दिया क्यों देना चाहते थे तुम ये मिट्टी का बरतन गायक को तो इसके जवाब में तेनाली रामा बोले महराज बेचारही है गायक इनाम तो हासिल नहीं कर पाया लेकिन कम से कम इस दर्बार से खाली हाथ तो नहीं जाएगा इस मिट्टी के बरतन में वो अपनी तारीफ और वाहवाई भर कर ले जाएगा तेनाली रामा से के मूँ से ये सब बात सुनकर राजा को उसकी दर्या दिली और उसकी सच्चाई का फिर से अभास हुआ उनका गुसा जटपट गायव हो गया और राजा ने गायक को पंदरा हजार सुन मुद्राएं इनाम में दे दी और गायक इसके बाद तो उचलता कूटता हुआ राज दर्बार से प्रस्थान ही कर गया इस तरह तेनाली रामा ने अपनी सूजबूज और इमानदारी के बल पर राजा की विश्वास को फिर से हासिल किया वहीं तेनाली रामा के विरोधी छोटा सा मू लेकर खड़े देखते रहे तो दोस्तों हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि सच की हमेशा जीत होती है और उसे अंत में सम्मान भी मिलता है कृष्ण देव राय हर साल विजय नगर का वार्शिकुच्सव बड़ी ही धूमधाम से मनाते थे पड़ोसी राजों से अच्छी मित्रता होने के करण वहां के राजा को भी आमिंद्रित करते थे और उन्हें अपने उत्सव में सम्मेलित होने का अफसर देते थे और राजा कृष्ण देव राय के लिए उनके मित्र राजा अनेक उपहार बेजवाते थे हर साल की तरह इस पार भी विजय नगर का वार्शिकुच्सव बनाए गया और इस सबसर पर राजा कृष्ण देव राय को चार बेश किमती फूलदान उपहार में मिले फूलदानों को देखते ही राजा का मन उन पर आ गया और ऐसा होता भी क्यों ना उन सबी फूलदानों की शोबा देखते ही बनती थी उन्हें देखकर ऐसा लगता था मानुप्रकरती के सबी रंगों को मिला कर उन्हें रंगा गया हो और गहन नकाशी से तराशा गया हो जब बात इन फूलदानों की देखरेक की आई तो महल के सबसे काबिल सेवक रमया को इसका कारेभार सोपा गया रमया भी खूब धान से उनका खयाल रखने लगा वे उन पर कभी भी धूल ने लगने देता बड़े सलीके से फूलों को सजाता और फूलों से भढ़कर फूलदानों की देखरेक करता था ऐसे ही एक दिन जब फूलदान साफ कर रहा था तो अचानक से एक फूलदान उसके हातों से फिसल कर जमीन पर गिर गया और चकना चूर हो गया ये सब देखकर रमाईया डर गया इस बात की ख़बर जब राजा कृष्ण देव राय तक पहुंची तो वो गुस्ते से आग बबुला हो गए उन्होंने आवेश में आकर सेवक को फासी मृत्यु दंड की सजा सुना दी बेचारा रमाईया फासी की सजा सुनकर कापने लगा और जोर जोर से रोने लगा अब भई सभा में उपस्तित राजा के अश्ट दिगजों में से एक यानि कि आपके पंडित रामकृष्ण ये सब देख रहे थे उन्होंने राजा को इस विशय में कुछ समझाना चाहा और अपनी राय देनी चाही लेकिन उस समय राजा कृष्ण देव राय का गुस्सा सांत्वे आसमान पर था इसलिए उन्होंने शांत रहना ही उचित समझा और इसी बीच राजगुरु तथा चारे ने आग में घी का काम किया उन्हेंने राजा को और भी ज्यादा उक्साया औ उससे में जब तेनाली रामा रामिया से मिलने के लिए गए तो रामिया ने उनिसे अपने प्राणों की सुरक्षा की गुखार की और रामा के सामने गिडगडाने लगे। तेनाली रामा ने रामाईया के कानों में धीरे से कुछ कहा जिसे सुनकर उसके चेरे के सारे हाव भाव शान्त हो गए और उसने अपने आसू भी पोच लिए अब भई पंडित रामा कृष्णा के मस्तिश्क में क्या चल रहा था ये तो केवल वो ही जानते थे दिवस बीते रात्री बीती और फांसी का दिन भी आ गया रामाईया बिलकुल निश्चिंत और शांत खड़ा हुआ था फांसी से पहले रामाईया से उसकी आखरी ख्वाईश पूची गई तो भी रामाईया ने जट से जवाब में कहा कि वो मरने से पहले बचे हुए तीनों में डूब गए और इसके बाद तथा चारे ने अपनी धुन भजानी शुरू कर दी और ब्रामाईया को जोड़ जोड़ से प्रताडित करने लगे और कहने लगे कि ये क्या पाखंड कर रहे हो तुम ये कैसी मुर्क तपून बाते कर रहे हो और इसी तरीके से दर्वार का और फांसी का समय जो है वो व्यरत करने लगे इसके बावजूद राजा कृष्ण देवराय कहते हैं कि राज गुरू जी शान्त हो जाईए हम इसकी ये इच्छा भी पूरी कर देंगे इसके बाद राजा कृष्ण देवराय के आदेश के अनुसार तीनों फूल दानों को म अलपना और सोच से परे था रामया ने फूल दानों को धीरे से उठाया और एक एक करके सभी फूल दानों को जमीन पर पटक दे मारा इसके बाद सारे फूल दान तूट गए और वो चकना चूर हो गए ये सब देखकर राजा गुस्से से लाल पिले हो गई और क्रोधित हो तो राजगुरु तथा चारे ने बवाल कर दिया उन्होंने भी राजा के पक्ष में बात रखते हुए कहा कि ये तो दुष्ट है इसका इतना दुसाहस कैसे हुआ कि हमारे महराज के बचे हुए फूलदानों को भी इसने तोड डाला उन्होंने कहा कि महराज रामया को इस कुकृत्ते के लिए फांसी से भी ज्यादा दर्दनाक दंड मिलना चाहिए इसके बाद राजा ने रामया से जवाब मांगा तो रामया ने बड़े ही मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया रमया ने कहा कि महाराज मेरी ही गलती के कारण आपका एक बेश कीमती फूलदान टूट गया था और जिसकी वज़े से मुझे इतनी बड़ी सजा मृत्यू दंड दी गई और मैं ये चाहता हूँ कि अगर भविश्य में किसी भी सेवक द्वारा इन तीनों फूलदानों में से अगर गलती से कोई भी फूलदान टूट जाता है तो मैं नहीं चाहूँगा कि उसे भी मेरी ही तरह इतनी बड़ी मृत्यू की सजा मिले और ऐसा दिन देखना पड़े इसलिए मैंने स्वेम ही इन फूलदानों को अपने हातों से ही तोट डाला ये सब बाते सुनकर राजा कृष्य देव राय का क्रोध शान्त होने लगा और इसके बाद उन्हें ये भी समझ में आ गया कि कैसे कोई निर्जी वस्तू किसी भी व्यक्ती के जीवन से अधिक महत्वपून नहीं हो सकती तथा आवेश में आकर वो किसी भी व्यक्ती के प्राण एक तुछ से फूलदान के लिए नहीं ले सकते अगर वो ऐसा करते हैं तो ये उनका बहुत बड़ा अपराद होगा जीवन का इसलिए राजा ने सेवक रामया को उसकी गलती के लिए माफ कर दिया अब भई साथ में खड़े हुए तेनाली ये रामा यानि की पंडित रामकृष्णा ये सब देखकर मंद मंद मुस्करा रहे थे अब भई रामा कृष्णा की इस हसी को देखकर राजा कृष्ण देव राया रामया से पूछने लगे कि मुझे ये बताओ कि तुम्हें ऐसा सब कुछ करने के लिए किस ने कहा था तब भई रामया ने राजा को सारी बात सारी कहानी सुना दी और बताया कि ये सब करने के लिए उन्हें पंडित रामकृष्णा यानि की तेनाली रामा ने ही कहा था और ये सब सुनते ही राजा कृष्ण देवराय बहुत ही ज़ादा प्रसन हुए और तेनाली रामा को अपनी पास बुला कर उन्हें गले से लगा लिया इसके बाद राजा ने तेनाली रामा से कहा कि आज आपने हमें एक बहुत ही बड़ी गलती करने से बचा लिया और साथ ही एक काबिल सेवक की जान को भी बचा लिया ये सब देखकर राजपुरोई तथा चारे जली भुनी ककडी जैसे हो गए इसके बाद राजा ने रामा से बोले कि यदि अगर आप ऐसा आज नहीं करते तो एक निर्दोश की हत्या का दोश हमारे उपर लग जाता साथ ही आपने हमें एक नई सीख भी दी है हमें सीखने को मिला कि कभी भी मनुश्य को गुस्से में आकर कोई भी ऐसा फैसला नहीं लेना चाहिए तथा किसी भी जीव के प्राण किसी वस्तु से बढ़ कर है इन सब के लिए राजा कृष्ण देवराय तेनानी रामा का शुक्रियादा करते है और साथ ही रामा को खूब सारे उपहारों से लाद देते है अब भई चलिए जानते हैं कि आपको इस कहानी से क्या सीख मिलती है हम सब को क्या कुछ सीखना चाहिए इस कहानी से हमें इस कहानी से दो सीख मिलती है पहला यह है कि हमें कभी भी आवेश क्रोध में आकर कोई भी फैसला नहीं लेना चाहिए गुस्से में लिए गए फैसले अक्सर गलत साबित होते हैं दूसरा यह है कि किसी भी वस्तु के लिए हमें किसी भी इंसान के जीवन को खत्रे में नहीं डालना चाहिए, किसी भी वस्तु का मोल, किसी भी व्यक्ति की जिन्दगी से कहीं गुना अधिक होता है। उसके समान कोई भी बुद्धिमान पविद्वान नहीं है। उसने दर्बार में उपस्तित सभी दर्बारियों से ये कहा, कि यदि उनमें से कोई चाहे, तो उसके साथ किसी भी विशे पर वाद विवाद और शास्त्रारत कर सकता है। परंतु कोई भी दर्बारी उसके वाद विवाद करने का साहस न कर सका इसे बीच राज पुरोहित तथाचारे ने उनकी चुनूती को स्विकार कर लिया और भई चुनोती स्विकार तो कर ली लेकिन बाद में तथा चारे को पच्ताना पड़ा पूरे दर्बार के बीच तथा चारे हसी का फात्र बन कर रहे गए राजा देवराय भी बड़ी ही चिंता में और दुविधा में डूब गए अब भई उनका शस्त्र जोकी उनका प्रम्भास्त्र है यानि की हमारे पंडित रामा कृष्णा अब भई राजा ने धरबारियों को अपने सैनिकों को आदेश दिया कि पंडित रामा कृष्णा को जल्द सिध जल्द दरबार में उपस्तित होने का निमंत्रन दे दिया जाए राजा के आदेश पर रामा दर्बार में आये और महराज को निश्चिंत होने के लिए कहा पंडित रामकृष्णा ने विद्वान की चुनोती को स्विकार कर लिया और इसी बीच चुनोती का दिन भी तै कर लिया गया भई दिवस बीते, रात्री बीती और मुकाबले का दिन भी आ गया और मुकाबले के दिन पंडित रामकृष्णा पूर्णत एक विद्वान पंडित के रूप में दर्बार में उपस्तित हुए उन्होंने अपने हाथ में एक बड़ा सा गठर ले रखा था जो देखने में भारी पुस्तकों के गठर के समान लग रहा था और शीगर ही वो विद्वान भी दारबार में आकर तेनाली रामा के सामने बैठ गया रामा ने जुक कर महराज कृष्णिदेव राय को प्रणाम किया और गठर को अपने और विद्वान के बीच में रख दिया ततपश्चात दोनों वाद विवाद के लिए बैठ गए राजा समझ गए थे कि पंडित का रूप धरे तेनाली रामा के मस्तिश्क में अवश्य ही कोई योजना चल रही होगी इसलिए वे पूरी तरह आश्वस्त नजर आ रहे है अब राजा के आदेश पर वाद विवाद आरंब कर दिया गया पंडित के रूप में तेनाली राम पहले अपने स्थान पर खड़े होकर बोले विद्वान महाशे मैंने आपकी विशे में बहुत कुछ सुना है मुझे इस पुस्तक का नाम बताईए विद्वान ने कहा तेनाली राम बोले विद्वान महाशे पुस्तक का नाम है तिलक्षता महिशा बंधन विद्वान चकित हो गया विद्वान ने अपने पूरे जीवन में इस तरह की पुस्तक का ना तो नाम सुना था ना कहीं पड़ी थी इसलिए विद्वान घबरा गया और सोचने लगा कि भई ऐसे पुस्तक जिसके विशे में ना तो आज तक उसने कभी बढ़ा है और ना ही कभी सुना है कैसे उससे वाद विवाद करेगा लेकिन फिर भी वह बोला अरे यह तो बहुत ही उच्च कोटी की पुस्तक है इस पर वाद विवाद करने में बहुत ही आनन्द आएगा परन्तु आज विवाद रहने दिया जाए क्योंकि मैं इस पुस्तक के महत्वपूर्ण तत्यों को भूल गया हूँ इसलिए में कल प्राते स्वस्त वैस्वच मस्तिश्क के साथ हम दोनों वाद विवाद करेंगे तेनाली राम के नुसार वह विद्वान तो आज के वाद विवाद के लिए पिछले कई दिनों से प्रतिक्षा कर रहा था परंतु अतिती की इच्छा का ध्यान रखना तेनाली राम का कर्तव्य था इसलिए वह सरलता से मान गया लेकिन वाद विवाद में हारने सकी भैसे विद्वान नगर छोड़ कर भाग गया और अगले ही दिन प्रत जब विद्वान शाही धरबार में उपस्तित नहीं हुआ तो तेनाली राम बोले महराज वह विद्वान अब नहीं आएगा वाद विवाद में हार जाने के भैसे लगता है वह विजय नगर से पलायन कर चुका है रामा वाद विवाद के लिए लाई गई उन अनोखी पुस्तक के विशे में कुछ बताओ जिससे की हमें भी तो ग्यात हो कि ऐसी कौन सी पुस्तक है जिसे डर कर वह विद्वान भाग गया राजा नहीं पूछा महराज वास्तव में ऐसी कोई भी पुस्तक नहीं है मैंने ही उसका यह नाम रखा था तिलक्षता महिशा बंधन इसमें तिलक्षता का अर्थ है शीशम की सूखी लकडिया और महिशा बंधन का अर्थ है वह रसी जिससे भैसों को बांदा जाता है मेरे हाथ में वह गठर वास्तों में शीशम की सूखी लकडियों का था जो की भैस को बांदने वाली रसी से बंदी थी उसे मैंने मलमल के कपड़े में इस तरह लपेट दिया था ताकि वै देखने में एक पुस्तक जैसी लगे लेकिन तेनाली रामा की बुद्धी मता को देखकर राजा वै दरबारे अपनी हसी रोकी नहीं पाए राजा ने प्रसन होकर रामा को धेर सारे पुरुसकार दिये और एक बार फिर रामा ने विजयनेगर की इज़त उनका सम्मान और उनकी प्रतिष्ठा को बनाए रखा एक दिन की बात है बातों ही बातों में राजा कृष्णि देव राय ने तेनाली राम से पूछा अच्छा यह बताओ कि किस प्रकार के लोग सबसे अधिक मूर्ख होते हैं और किस प्रकार के लोग सबसे अधिक सयाने तेनाली रामा ने तुरंत उत्तर में कहा महराज ब्राहमन सबसे अधिक मूर्ख और व्यापारी सबसे अधिक सयाने होते हैं ऐसा कैसे हो सकता है? राजा ने कहा मैं ये बात साबित कर सकता हूँ रामा ने कहा कैसे? राजा ने पूछा अभी जान जाएंगे आप जरह राजगुरु तथाचारे को तो बुलवाईए राजा ने सैनिकों को आदेश दिया कि राजपुरोहित तथाचारे को दर्बार में ततकालीन उपस्थित कराये जाए राजा का संदेशा मिलते ही राजगुरु तथाचारे भागे भागे दर्बार में आए तेनाली रामा ने कहा महराज अब मैं अपनी बात आपको साबित करके दिखाऊंगा लेकिन इस कारे के लिए मैं चाहूँगा कि आप उसमें दखल न दे आप ही है वचन दे तब ही मैं है काम करूंगा राजा ने रामा की बात मान ली और वचन दे दिया रामा ने आदर पूर्वक राजगुरु से कहा राजगुरु जी महराज को आपकी चोटी की आवशक्ता है इसके बदले आपको मुमांगा इनाम दिया जाएगा अब भई वर्षों से तेल पिला पिला कर बड़ी की गई अपनी प्यारी सी चोटी को कैसे राजगुरु इतनी सरलता से कटवा दें लेकिन राजा की आजग्या को भी कैसे टला जा सकता था तथाचारे ने कहा इसी बीच तथाचारे के शिश्य धनी बनी तथाचारे को ये सुझाव देते हैं कि गुरु जी विचार उच्च है ऐसा आवसर पुने नहीं मिलेगा और तथाचारे दोनों को एक एक थपड लगाकर चुप रहने का आदेश देते हैं इसी बीच पंडित रामा कृष्णा भोल पड़ते हैं रामा कहते हैं गुरुवर आपने वर्षों से और जीवन भर महराज का नमक खाया है चोटी कोई ऐसी वस्तु तो है नहीं जो फिर कभी वापस ना सके इसलिए महराज मुमांगा इनाम भी दे रहे हैं तो मोके का लुप्त उठाईए राजगुरु मन ही मन समझ गया कि ये पंडित रामा कृष्णा की चाल है रामा ने पूछा गुरुवर आपको चोटी के बदले क्या ही नाम चाहिए तथाचारे ने मन ही मन सोचा कि वो खूब सारा धन राजा से एंट ले लेकिन फिर उसकी प्रतिष्णा पर प्रश्ण चिनने लग सकता था इसलिए ज्यादा लालचना करते हुए तथाचारे ने कहा कि मेरे लिए तो पांच सवन मुद्राए ही अधिक होंगी और राजा के आदेश अनूसार राजपुरोही तथाचारे को पांच सवन मुद्राए दे दी गई और नाई को बुलाकर उनकी चोटी को कटवा दिया गया अब तेनाली राम ने नगर के सबसे प्रसिद्ध व्यापारी को बुलाया तेनाली रामा ने व्यापारी से कहा महराज को तुमारी चोटी की अवशकता है व्यापारी बोला कि सब कुछ महराज का वो जब चाहें जो चाहें वो ले सकते हैं परन्तु एक बात का ध्यान अवश्या रखना कि मैं एक गरीब व्यक्ति हूँ राजा ने व्यापारी से कहा कि तुम पूर्णता निश्चिंत हो जाओ तुम जो कुछ भी मांगोगे हम तुमें वो दे देंगे व्यापारी बोला सबाब की ही तो कृपा है लेकिन फिर रामा बोले संकोच ने करो जो कुछ भी कहना चाहते हो सपष्ट शब्दों में कहो व्यापारी बड़ा ही चतुर था इस पर व्यापारी बोला जिदरसल बात ऐसी है कि मैंने अपनी बेटी का विवा किया था तो अपनी चोटी की लाज रखने के लिए पूरी पाँच हजार स्वण मुद्राओं खर्च की थी पिछले साल मेरे पिता की मृत्यू भी हो गई थी तब भी इसी कारण पाँच हजार स्वण मुद्राओं का खर्च हुआ था और अपनी इसी प्यारी दुलारी चोटी के कारण ही बाजार से कम से कम पाँच हजार स्वण मुद्राओं का उधार भी मुझे मिल जाता है अपनी चोटी पर हाथ फेरते हुए व्यापारी ने कहा इस तरह तुम्हारी चोटी का मूल्य 15,000 स्वण मुद्राओं जितना होगा ये रामा ने कहा इस पर व्यापारी सहमत हो गया यह मूलियत में दे दिया जाएगा 15,000 सुन मुद्राई व्यापारी को दे दी गई व्यापारी चोटी मुंडवा ने बैठा जैसे ही नाई ने चोटी पर उस्तरा रखा व्यापारी कड़कर बोला संभल कर नाई के बच्चे जानता नहीं है माराज कृष्ण देवराय की चोटी है और भई ये बात सुनकर राजा कृष्ण देवराय आग बभूला हो गए उन्होंने आदेश दिया की तुरंत इस व्यापारी को धक्के मार कर राज्य से बाहर निकाल दिया जाए ये सिर्फ रा यहां राज्य में फिर से दिखना नहीं चाहिए व्यापारी 15,000 सुन मुद्राओं की थेली को लेकर वहां से भाग निकला कुछ देर बाद तेनाली रामा ने कहा आपने देखा माराज राज्य गुर्य ने तो 5 सुन मुद्राओं लेकर अपनी चोटी मुद्वाली और वही दूसरी ही तरफ व्यापारी 15,000 सुन मुद्राओं भी ले गया और चोटी भी नहीं मुद्वाई अब आप ही बताईए ब्राहमन सायाना हुआ कि व्यापारी राजा ने कहा सच मुच आपने सक्त्य ही कहा था पंडित रामकृष्णा तो दोस्तों इस कहानी में तो सिर्फ इतना ही मिलते हैं अगले अपिसोड में और उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात का इंतिजार कर रहे हैं जल्दी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आप आने वाली वीडियो की लेटेस नोडिफिकेशन्स मिस ना कर पाए